गौलेर के बिलावा एलाखे में गौशाला के लियावंट जमीन पर अम्बीट करके प्रतमा रखती गई थे गौशाला का उद्गाटन करने पहुंचे लगुत द्योग निकम की अध्यक्ष इमर्ती देवी के स्थानी लोगों से बहस हो गई जुसका वीडियो सोशल मीडिया पर फाइरल हुआ था वीडियो वाइरल होने के बाद इमर्ती देवी का मीडिया पर गुसा फूट पड़ा कहा कि मीडिया तोड़ मोड कर पेश करती है उन्होंने बावत साहब के प्रतमा हटाने पर कहा कि बलावा में गौशाला की जमीन पर किसी मंचले ने बावत साहिब की मूर्ती लगा दी विवाद ना बड़े इसलिए मूर्ती हट पाई है आगे उन्होंने कहा कि गौशाला बावत साहब के नाम पर होगी और वहाँ उनकी मूर्ती भी लगेगी लेकिन मैं हूँ ना गरीब की लड़ाई लड़ती हूं जनता की लड़ाई लड़ती हूं और अपने छेत में बहुत लोग प्री हूं इसलिए मेरी जनता मुझे प्यार भी बहुत करती है और मेरे से नाराजी ये का जता सकते तो हम कब